हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel education experience expo में। I am Nidhi Kaithal. चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश ओपन स्काइज नियंत्रण समझौते से बाहर हो गया है? आपके ऑप्शंस हैं option A Japan, B Bangladesh, C रूस या डी चीन। आपका आंसर होगा ऑप्शन सी रूस। रूस इस बार ओपन स्काइज हथियार नियंत्रण समझौते से बाहर हो गया है। क्वेश्चन नंबर टू है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने नियामक अनुपालन में कमी को लेकर एचडीएफसी बैंक पर कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए दस करोड़ रुपए, बी पंद्रह करोड़ रुपए, सी बीस करोड़ रुपए, डी पच्चीस करोड़ रुपए। आपका आंसर होगा ऑप्शन ए दस करोड़ रुपए। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने नियामक अनुपालन में कमी को लेकर एचडीएफसी बैंक पर पूरे दस करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आरबीआई ने प्राइवेट सेक्टर के सबसे बड़े बैंक एचडीएफसी पर कार्रवाई करते हुए 10 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आइए अब जान लेते हैं कि ये जुर्माना उसने क्यों लगाया है। आरबीआई ने कहा है कि बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के सेक्शन छः दो और सेक्शन आठ के प्रावधानों का उल्लंघन करने पर एचडीएफसी पर यह जुर्माना लगाया गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ की योजना के तहत अधिकतम बीमा लाभ कोविड नाइन्टीन पीड़ितों के आश्रितों के लिए छः लाख से बढ़ाकर कितने लाख कर दिया गया है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए आठ लाख, बी नौ लाख, सी सात लाख, डी दस लाख। आंसर होगा ऑप्शन सी सात लाख। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ की योजना के तहत अधिकतम बीमा लाभ कोविड नाइन्टीन पीड़ितों के आश्रितों के लिए छः लाख से बढ़ाकर सात लाख कर दिया गया है। फ्रेंड्स, आइए अब जान लेते हैं कि ये ईपीएफओ है क्या। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन भारत की एक राज्य प्रोत्साहित अनिवार्य अंशदायी पेंशन और बीमा योजना प्रदान करने वाला एक शासकीय संगठन है। सदस्यों और वित्तीय लेन देन की मात्रा के मामले में यह विश्व का सबसे बड़ा संगठन है। ईपीएफओ का मुख्यालय नई दिल्ली में है तथा इसकी स्थापना 4 मार्च उन्नीस सौ बावन को हुई थी।
क्वेश्चन नंबर फोर है, हाल ही में किस राज्य ने अंकुर नाम की एक योजना शुरू की है? आपके ऑप्शंस हैं option A Bihar, B Jharkhand, C Delhi, D Madhya Pradesh. Answer है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अंकुर नाम की एक योजना शुरू की है। इस योजना के तहत नागरिकों को मानसून के दौरान पेड़ लगाने के लिए सम्मानित किया जाएगा। इस पहल में भाग लेने वाले नागरिकों को कार्यक्रम में जनभागीदारी सुनिश्चित करने के लिए उन्हें प्राणवायु पुरस्कार दिया जाएगा। प्रतिभागियों को पौधा लगाते समय एक तस्वीर अपलोड करनी होगी उसी पौधे के साथ, और फिर 30 दिनों तक पौधे की देखभाल करने के बाद दूसरी तस्वीर अपलोड करनी होगी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हिंदी पत्रकारिता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए है 12 जनवरी, बी 25 जनवरी, सी 18 अगस्त या डी 30 मई को। आपका आंसर है ऑप्शन डी 30 मई। हिंदी पत्रकारिता दिवस 30 मई को मनाया जाता है। हिंदी भाषा में उदंत मार्तंड के नाम से पहला समाचार पत्र 30 मई 1826 को कलकत्ता से निकाला गया था। पहले हिंदी समाचार पत्र का नाम था उदंत मार्तंड। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में से किसे अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं option A Amartya Sen, B Raghuram Rajan, C Urjit Patel या D professor C N R Rao. आपका आंसर होगा option D professor C N R Rao. Bharat Ratna professor C N R Rao को अक्षय ऊर्जा स्रोतों और अक्षय भंडारण के क्षेत्र में अनुसंधान हेतु अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड को ऊर्जा अनुसंधान के क्षेत्र में नोबेल माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए है 10 मार्च को, बी 1 जून को, सी 12 अप्रैल को, डी 20 जुलाई को। आंसर होगा ऑप्शन बी 1 जून को। अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस इंटरनेशनल चाइल्ड डिफेंस डे 1 जून को मनाया जाता है। रूस में अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस पहली बार उन्नीस सौ उनचास नाइनटीन फोर्टी नाइन में मनाया गया था।
एक जून 1950 को विश्व के इक्यावन देशों में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस मनाया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य बच्चों के अधिकारों की रक्षा करने की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित करना था। क्वेश्चन नंबर एट है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने टिकाऊ शहरी विकास के किस क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को हाल ही में मंजूरी दी है? ऑप्शन ए है नेपाल, बी श्रीलंका, सी बांग्लादेश या डी मालदीव। आंसर है ऑप्शन डी मालदीव। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने टिकाऊ शहरी विकास के क्षेत्र में भारत और मालदीव के बीच समझौता ज्ञापन को हाल ही में मंजूरी दे दी है। समझौता ज्ञापन के अनुरूप सहयोग के लिए कार्यक्रमों की कार्यनीति बनाने तथा उन्हें कार्यान्वित करने के लिए एक संयुक्त कार्य समूह का गठन किया जाएगा। संयुक्त कार्य समूह की बैठक साल में एक बार बारी बारी से मालदीव तथा भारत में होगी। यह समझौता ज्ञापन दोनों देशों के बीच टिकाऊ शहरी विकास के क्षेत्र में मजबूत, गहरे तथा दीर्घकालीन द्विपक्षीय सहयोगों को बढ़ावा देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस साल में चंद्रमा पर अपना पहला मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की है? ऑप्शन ए है 2023, बी 2022, सी 2024 या डी 2025। आंसर है ऑप्शन ए 2023। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने 2023 में चंद्रमा पर अपना पहला मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की। यह मोबाइल रोबोट चंद्रमा की सतह पर और इसके नीचे बर्फ और अन्य संसाधनों की खोज करेगा। यह मिशन रोबोट विज्ञान मिशन और मानव अन्वेषण को साथ साथ चलने का एक अच्छा उदाहरण साबित होगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने कोरोना पीड़ित पत्रकारों को मुफ्त इलाज करवाने की घोषणा की है? ऑप्शन ए है Bihar, B Madhya Pradesh, C Jharkhand, D Rajasthan. आपका आंसर है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने कोरोना पीड़ित पत्रकारों को मुफ्त इलाज करवाने की घोषणा की है। सरकार ने यह तय किया है कि प्रदेश में अगर कोई पत्रकार या उसके परिवार का कोई भी सदस्य कोरोना पीड़ित होता है तो उनका इलाज मध्य प्रदेश सरकार कराएगी। Thanks for watching friends. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you so much. All the best.